हेलो फ्रेंट्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूडिव चैनल जिसका नाम है विकास 311 टैग फ्रेंट्स अगर आप Facebook चलाते हैं और आप पीच आते हैं कि आपके Facebook की जो Profile है उसको कोई बी ना देखे उसको सिर्फ आपके फ्रेंड्स ही देख पाएं कोई और उसे ना देख पाएं तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपनी फेस्बुक की प्रोफाइल को कैसे लोग कर सकते हैं वीडियो बहुत ही इंफर्मेटिव है तो वीडियो को पूरा लाज तक जरूर देखेगा वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो इसे प्लीज सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ओन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं अपने मोबाइल फॉन की स्क्रीन के उपर जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर हमें सबसे पहले अपनी प्राइट में टोप फी दिखाई देगी नीचे आके सेटिंग प्राइवेसी का इक आपशन दिखाई देगा आपको इसके उपर क्लिक कर देना है इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने काफी सारी option आ जाएंगे उसमें आपको setting वाले option को select करना है setting वाले option को select करने के बाद आपके सामने ये page open हो जाएगा इसमें आपको scroll down करना है और privacy के option में आना है इसमें आपको privacy setting profile locking का option दिखाई देगा locking वाले पे click कर देना है और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको यह दिखा रहा है कि इसको lock करने से आपको क्या-क्या benefit है तो इसमें अगर आप अपनी profile को lock कर देते हैं तो केवल friends ही आपकी photos, posts और stories को देख पाएंगे और friends आपकी profile photo और cover photo को full size में देख पाएंगे और कोई नहीं देख पाएंगा लेकिन फिर भी अगर कोई आपको Facebook पे सर्च करेगा तो आपका नाम show होगा और वो आपको friend request भी बहेज सकता है ठीक है lock करने के बाद भी तो हम नीचे lock your profile का option है इसके उपर click करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे यह notification भी आ गया है you locked your profile only your friend can see the post, photos and story on your profile ओके पे click कर देंगे और यह इस तरीके से हमारी जो profile है उस पे हम lock लगा सकते है तो friends आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप अपनी Facebook की profile को कैसे lock कर सकते हैं फिर भी इस वीडियो से related कोई भी query आपके mind में है कोई भी question आता है तो आप मुझे नीचे comment section में comment करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आया हो तो इसे like जरूर करें और ज़्याद ज़्यादा share करें Thank you